Hello guys and uh, welcome to the cut off show. Hope you are all doing very well. और S S S C H S L का एग्ज़ाम आने वाला है सो ये वीडियो बहुत ज़्यादा इफ़ेक्टिव होगा आपके एग्ज़ाम के लिए। So without wasting any time let us go for the medieval history video. और अगर जो आप लोग में से किसी ने एंशिएंट हिस्ट्री का वीडियो नहीं देखा है तो वो मैंने पोस्ट किया है कल ही, वो आप playlist में जाकर, हिस्ट्री के playlist में जाकर देख सकते हैं। ठीक है गाइस, और please do not forget to like, share and subscribe, और अपने दोस्तों को शेयर करना ना भूलें। ठीक है, अब हम लोग स्टार्ट करते हैं without wasting any time medieval history. तो MEDIEVAL HISTORY में हम लोग देखते हैं हम लोग को क्या-क्या पढ़ना रहता है। तो दिल्ली सल्तनत के बारे में पढ़ना रहता है। ठीक है, तो दिल्ली सल्तनत में कौन-कौन से डायनेस्टी आए वो सब हम लोग देखेंगे आगे। ठीक है, तो सबसे पहले कुछ बातों को जानना ज़रूरी रहता है जो कि इम्पोर्टेंट है ये एग्ज़ाम पॉइंट ऑफ व्यू से। Okay, so just start my lecture. पहला मुस्लिम कौन सा था जो कि इन्वेड किया, मतलब आक्रमण किया इंडिया पर, तो वो था मोहम्मद बिन कासिम। ये सब क्वेश्चन बहुत ज़्यादा पूछे जाते हैं एग्जाम में, इसलिए मैंने लिखा है 712 ईस्वी में। और मोहम्मद बिन कासिम ने सिंध को, अ, जीता था। सिंध जो एक प्रोविंस था पहले इंडिया का, उसको जीता था। अब ये पाकिस्तान में है। ओके, सो पहला तुर्क इन्वेजन कौन सा था, तो मोहम्मद गजनवी। इसने कितने टाइम तुर्क, सत्रह टाइम्स जो है इंडिया पर आक्रमण किया था और बहुत सारा माल जो है इंडिया से वापस ले गया था। तो पहला मुस्लिम कौन सा था, मोहम्मद बिन कासिम। पहला तुर्क कौन सा था, मोहम्मद गजनवी। और सेकंड तुर्क कौन था, मोहम्मद गौरी, जिसके बारे में हम लोगों ने पढ़ा भी है। मोहम्मद गौरी और पृथ्वीराज चौहान के बीच बैटल ऑफ तराई होता है कितने एडी में, ग्यारह सौ इक्यानवे में पहला, जिसमें पृथ्वीराज चौहान जीतते हैं। और दूसरा बैटल ऑफ तराई ग्यारह सौ बानवे में होता है, जिसमें कि मोहम्मद गौरी जीत जाता है। ठीक है, और यही से जो है मुस्लिम रूल का फाउंडेशन स्टार्ट हो जाता है, मोहम्मद गौरी जब जीतता है तो। तो हम लोग देखते हैं कि दिल्ली सल्तनत में कौन-कौन से डायनेस्टी हैं। सबसे पहले आया स्लेव डायनेस्टी, फिर खिलजी डायनेस्टी आया, फिर तुगलक डायनेस्टी आया, फिर शायद एक छोटा सा डायनेस्टी आया था, फिर लोधी डायनेस्टी आया, और उसके बाद मुगल रूल एस्टेब्लिश हो गया था। ठीक है, तो इन सब के लिए मैंने एक कोड बनाया है, साला खली तू समाधि ले। ठीक है, तो एस फॉर स्लेव हो जाएगा, खली के फॉर खिलजी हो जाएगा, टू फॉर तुगलक हो जाएगा, समाधि एस फॉर साइद हो जाएगा, एंड ले एल फॉर लोधी डायनेस्टी हो जाएगा। तो ये जो है, और ये जो है 1206 से 90 के बीच में स्लेव डायनेस्टी आया था, और मैंने स-, सारा ज-, कौन कब आया था मैंने लिख दिया है। ओके, सबसे पहले हम लोग स्लेव डायनेस्टी के बारे में पढ़ते हैं। ये कब से कब तक रूल किया था, 1206 से 1290 एडी तक। ठीक है, इसके डायनेस्टी के फाउंडर कौन थे, कुतुबुद्दीन ऐबक। ठीक है, इसका भी मैंने एक कोड बनाया है, शक हो रहा है। एस फॉर क्या हो जाएगा, स्लेव, के for Qutubuddin Aibak. Slave dynasty का फाउंडर कौन था? कुतुबुद्दीन ऐबक। तो ये कोड अगर जो आपको याद रहेगा, शक हो रहा है तो उससे भी आप याद कर सकते हैं स्लेव डायनेस्टी के फाउंडर कौन था। ये जो है एक स्लेव था मोहम्मद गौरी का, ठीक है। मोहम्मद गौरी आप लोग जानते हैं बैटल ऑफ सेकेंड ट्राई जो हुआ था ग्यारह सौ बानवे में, पृथ्वीराज चौहान को हरा दिया था। उसके बाद दिल्ली का गद्दी इसके हाथ में चल जाता है। तो इसका जो स्लेव था कुतुबुद्दीन ऐबक, उसको इन्होंने राजा घोषित कर लिया। इसी को लाख बख्श के नाम से भी जानते हैं। कुआतुल इस्लाम जो कि दिल्ली में है, जो कि मॉस्क्यू है, और ढाई दिन का झोपड़ा इन्होंने ही बनवाया था, जो कि दो मस्जिद है, ठीक है। इन्होंने कुतुब मीनार के कंस्ट्रक्शन को स्टार्ट करवाया था। एक क्वेश्चन पूछता है स्टार्ट कौन करवाया था और फिनिश किसके कार्यकाल में हुआ था, तो स्टार्ट करवाया था कुतुबुद्दीन ऐबक ने। ये बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, ठीक है। ये अपने सूफी संत के याद में ख्वाजा कुतुबुद्दीन बख्तियार काकी के यादगार में इन्होंने कुतुब मीनार का कंस्ट्रक्शन स्टार्ट करवाया था। चलिए, ताजुल मिसार, ये इसके ऑथर कौन है? हसरत उन निजामी। तकीब मकर शाही इसके फ़खरुद्दीन जो है ऑथर है, ठीक है। और ये पोलो खेलते हुए 1210 ईस्वी में मर जाता है, ठीक है। तो ऐसा क्वेश्चन भी पूछता है कौन शासक था जो कि पोलो खेलने के दौरान मृत्यु हो जाती है, ठीक है। अब हम नेक्स्ट स्लाइड में चलते हैं। यहाँ हम देखते हैं उसके बाद आया शमसुद्दीन इल्तुतमिश, ठीक है। ये जो है कुतुबुद्दीन ऐबक का स्लेव था, ठीक है। इस, इसने फिर जो इसको जो है रियल फाउंडर ऑफ दिल्ली सल्तनत भी बोलते हैं। ये दिल्ली, दिल्ली सल्तनत को चंगेज़ खान के आक्रमण से बचाया, ठीक है, जब उसने ख्वारिज्म शाह को शेल्टर देने से मना कर दिया, ठीक है। तो हम लोग ये भी देख सकते हैं कि फॉरेन इन्वेजन को भी ये रोका है, क्योंकि चंगेज़ खान जो कि आने वाला था दिल्ली सल्तनत में आक्रमण करने, उसको भी इसने बचाया, इसीलिए इसको रियल फाउंडर ऑफ दिल्ली सल्तनत भी बोलते हैं। इसके कार्यकाल में सिल्वर कॉइन टंका और कॉपर कॉइन जीतल चला था। एकता सिस्टम को लागू इसी ने किया था, इक्ता सिस्टम। चहलगामी और चलीसा जिसे बोलते थे ग्रुप ऑफ फोर्टी, ठीक है। ये जो नोबल्स थे, ये भी नोबल्स का भी जो है इल्तुतमिश के कार्यकाल में ही हुआ था। और इसमें देखिए इन्होंने कंप्लीटेड किया था कुतुब मीनार के कंस्ट्रक्शन को। स्टार्ट किसने किया था? कुतुबुद्दीन ऐबक ने। कंप्लीट कौन किया था? शमसुद्दीन इल्तुतमिश ने। तबुके नसरी के लेखक हैं मिनहाज उल सिराज, जो कि शमसुद्दीन इल्तुतमिश के कार्यकाल में थे। चलिए इसके बाद आते हैं छोटे छोटे रूलर और थे रुकनुद्दीन, जो कि बारह सौ छत्तीस ईस्वी तक रहे। ये इल्तुतमिश के सन थे और शाह तुर्कान के द्वारा जो है इल्तुतमिश की जो वाइफ थी उसके द्वारा इनको राजगद्दी दे दी जाती है, लेकिन इसको जो है तुरंत ही रजिया के द्वारा डिपोज किया जाता है। ठीक है, तो फिर रजिया सुल्तान आती है। इसको first and only Muslim lady who ever ruled India कहा जाता है। First lady who ruled India in the past is called Razia Sultana. ठीक है, तो इसने याकूत जो है एक अबेसियन स्लेव था, इससे इनको प्यार हो जाता है। ठीक है, तो ये जो है, लेकिन अल्तुनिया जो कि एक चाइल्डहुड फ्रेंड था रजिया का, वो भी इनसे प्यार करता है। तो अल्तुनिया जो है इनसे शादी करना चाहता है। ठीक है, तो रजिया और यकूत दोनों मिलकर, रजिया और यकूत दोनों मिलकर अल्तुनिया के खिलाफ मार्च करते हैं, जिसमें कि यकूत जो है उसका मतलब मार दिया जाता है और फिर जो है अल्तुनिया जो है रजिया से शादी कर लिया, कर लेता है। ठीक है, अब आगे हम देखते हैं आगे क्या होता है। ओके, सो 1240 एडी में रजिया को जो है विक्टिम दिया करार कर दिया जाता है कंस्पायरेसी में, और उसको जो है किल किया जाता है, असैसिनेटेड नियर कैथाल, हरियाणा में उसको असैसिनेटेड कर दिया जाता है। ठीक है, उसको विक्टिम करार दिया जाता है देशद्रोह के आरोप में, कॉन्स्पिरेसी के आरोप में। ठीक है, अब उसके बाद आता है बहराम शाह। बहराम शाह जो है उसको चालीसा, मतलब जो नोबल्स थे किसके द्वारा चुने गए थे, इल्तुतमिश के द्वारा, वो जो है ये बहराम शाह को किंग डिक्लेयर कर देते हैं। इसको डे जुवे रूलर भी कहते हैं। ठीक है, नेबी इमहात के लेखक हैं डिफैक्टो रूलर। चलिए ठीक है, नहीं इसको नेबे इमरात को बोलते हैं डिफैक्टो रूलर। ये कोई लैंग्वेज है, मीन्स डिफरेंट लैंग्वेज है, उस समय के नोबल्स यूज करते थे उसी टाइम का। फिर उसके बाद मसूद शाह है जो कि रुकनुद्दीन के सन थे। ठीक है, फिर नसरुद्दीन मोहम्मद आए जो कि सन ऑफ इल्तुतमिश थे, इसको दरवसी किंग भी कहते हैं। तो ये याद रखिएगा, नसरुद्दीन मोहम्मद को दरवसी किंग भी बोलते हैं। ये बहुत अच्छे पीपल थे, वेरी पायस एंड नोबल, बारह सौ छियासी में। उसके बाद जो है घियासुद्दीन बलबन आए, इनके बारे में जानना बहुत ज़रूरी है। ये जो है स्पाई सिस्टम को सबसे पहले कौन लाए, घियासुद्दीन बलबन। ठीक है, इन्होंने देखा कि चालीसा जो है नोबल्स का प्रभाव बहुत ज़्यादा हो रहा है, तो इन्होंने क्या किया, नोबल्स का प्रभाव बहुत कम कर दिया और ब्रोक पावर ऑफ, मतलब नोबल्स का पूरा पावर जो है छीन लिया। इनके डिपार्टमेंट में एक मिलिट्री डिपार्टमेंट था जिसका नाम दीवान अर्ज है, जो कि बहुत इंपॉर्टेंट पॉइंट है। क्वेश्चन में पूछता है कि दीवान अर्ज किसके कार्यकाल में था, तो घियासुद्दीन बलबन। स्पाई सिस्टम किसके कार्यकालीन में था, तो घियासुद्दीन बलबन। जिले इलाही जिसको सॉर्ड ऑफ गॉड बोला जाता है, इन्होंने ये टाइटल अपने आप को लिया। तो ये भी पूछा था जिले इलाही किसको कहा जाता है, घियासुद्दीन बलबन। सिजदा और पैबोस के प्रथा इन्होंने ही चालू किया। सिजदा जिसको कि बोलते हैं prostration before monarch, face down करके जो हम लोग करते हैं, और पैबोस जो कि जो भी राजा है उसके फीट को हम लोग जो किस करते हैं उसको बोलते हैं पैबोस। तो सिजदा और पैबोस भी गियासुद्दीन बलबन के कार्यकाल में था। इनके सबसे लव्ड सन थे मोहम्मद, जिसका मृत्यु हो जाता है बारह सौ पचासी में, और लव्ड स्लेव थे तुगरिल, जिसको कि कैप्चर करके सर धड़ से अलग कर दिया जाता है। ओके, अब आगे हम लोग देखते हैं। आगे आए कैकुबाद बारह सौ सतासी से नब्बे में, ठीक है, ग्रैंड सन ऑफ बलबन, बलबन के ग्रैंड सन थे ये, और फ़खरुद्दीन के द्वारा जो है, जो कि कोतवाल था दिल्ली का फ़खरुद्दीन, उसके द्वारा जो है इसको राजा बिठाया गया था, और इसे जो है खिलजी फैमिली मार देता है, और फिर खिलजी का डायनेस्टी का उद्गम हो जाता है, उदय हो जाता है। ठीक है दोस्तों, खिलजी डायनेस्टी का हम लोग देखते हैं 1290 से 1320 एडी तक ये लोग अपना जो है शासनकाल करते हैं दिल्ली सल्तनत पर। अच्छा ठीक है, इसके संस्थापक कौन थे? जलालुद्दीन खिलजी। इसको याद रखने के लिए खाजा नाम का एक मिठाई रहता है, उसको आप लोग खाए भी होंगे तो वो उसे याद रखिएगा। के फॉर खिलजी एंड जा फॉर जलालुद्दीन खिलजी, इसे याद रहेगा कि जलालुद्दीन खिलजी ने। इसके बहुत प्रमुख मतलब शासक एक थे अलाउद्दीन खिलजी, जो कि बारह सौ छियानवे में से 1316 तक ये राजा रहे थे वहाँ के। ठीक है, ये नेफ्यू थे और सन इन लॉ भी थे जलालुद्दीन खिलजी। इन पर एक मूवी भी बना था, आप लोग देखे भी होंगे। ठीक है, तो इन्होंने अपने सन इन लॉ, इन्होंने अपने फादर इन लॉ जलालुद्दीन को मार दिया था। ठीक है, तब इनको राजगद्दी मिली थी। ये, ये पहले ऐसे तुर्की सुल्तान थे दिल्ली के जो कि रिलीजन और पॉलिटिक्स को अलग-अलग देखते थे। ठीक है, तो रिलीजन को पॉलिटिक्स से अलग कर दिए थे। और ये ने, इन्होंने अपने आप को बोला था kingship knows no verse no kinship, मतलब ये जो है मेरिटोक्रेसी की प्रथा को लाए थे। मतलब पहले ऐसा रहता था कि राजा का बेटा ही राजा बनेगा, वैसा कुछ प्रथा नहीं था, जिसके पास मेरिट रहेगा वही राजा बनेगा, ऐसा प्रथा इन्होंने अलाउद्दीन खिलजी नहीं लाया था। अच्छा चलिए, इन्होंने अनेक्स किया गुजरात, रणथंभौर, मेवाड़, मालवा, जेलौर। ठीक है, और डेक्कन में क्या हुआ था कि army led by Malik Kafur, Malik Kafur इनके खास आदमी थे। ठीक है, तो इसने रामचंद्रा को, जो कि यादवा रूलर था देवागिरी को डिफेट, डिफीट किया था, मतलब हरा दिया था। ठीक है, आर्मी जो है वो कौन संभाल रहा था उस टाइम? मलिक कपूर। तो मलिक कपूर ने रामचंद्रा को हराया था। इसे और भी Rudra Deva, Kakatiya ruler of Warangal, Veer Bhalla Hoysala ruler of Devarsana, Veer Pandya, Pandya ruler of Madras, इन सबको भी हराया था। इन्होंने चार ऑर्डिनेंस पास किया था जिससे कि नोबल्स को थोड़ा दबाया जा सके, क्योंकि नोबल्स का वर्चस्व उस समय बहुत ज़्यादा था। पहला क्या था? Confiscation of religious endowment of free grants of lord land. ठीक है, दूसरा क्या था? Recognise spice system, reorganise spice system. Spice system को पहली बार कौन लाया था? गियासुद्दीन बलबन ने। और फिर से ऑर्गेनाइज कौन किया?
स्पाई सिस्टम को? तो अलाउद्दीन खिलजी में। स्पाई सिस्टम का मतलब है ये जगह जगह स्पाई रखते थे कि कहाँ पर मेरा क्या हो रहा है और वो बता सकें। Prohibited use of wine wine का यूज़ इन्होंने बंद करवा दिया, ठीक है। और नोबल्स के वर्चस्व को हम लोग देख चुके हैं कि बहुत कम करवाते हैं। तो उसके लिए और मेरिटोक्रेसी के लिए इन्होंने क्या किया कि नोबल्स को सोशल गैदरिंग करने से रोक दिया, ठीक है। और इनका इंटर मैरिज भी जो है रोक दिया कि नोबल्स जो है सोशल गैदरिंग एक साथ नहीं करेंगे और इंटर मैरिज भी नहीं करेंगे। तो आगे की स्लाइड में हम लोग देखते हैं, ठीक है। दाग जो है इन्हीं के ब्रांडिंग ऑफ फोर्स को दाग बोलते हैं, इन्हीं के शासनकाल में था। चेहरा जो कि डिस्क्रिप्टिव रोल ऑफ सोल्जर बोलते हैं। मुख्तराज जो कि रेवेन्यू को जो कलेक्ट करते हैं उसको मुख्तराज बोलते हैं, ठीक है। पीजेंट जो है लैंड रेवेन्यू देते थे, मतलब किसान जो भी है वो अपना लैंड रेवेन्यू देते थे इसके शासनकाल में। सहारा दीवाने खियासत शाही मंदी जिसको कि अफसर बोलते हैं, ओपन मार्केट को बोलते थे सराई इदाल, ये सब इनके। अलाई फोर्ट का निर्माण भी जो है इन्होंने ही कराया था, ठीक है। और अलाई दरवाज़ा भी इन्होंने ही करवाया था। Since name starts with Alai और इनका भी नाम अलाउद्दीन खिलजी है, तो जितना भी अलाई से नाम आएगा वो सबका मतलब निर्माण किसके शासनकाल में हुआ? अलाउद्दीन खिलजी। हजरत सुल्तान जिसको कि थाउजेंड पिलर्स का राजमहल भी बोला जाता है, इनको भी इन्होंने बनाया था। अमीर खुसरो जो कि पोएट और म्यूजिशियन थे, वो भी इनके कार्यकाल में थे। और ये जो है तेरह सौ सोलह ईस्वी में इनका देहांत हो जाता है, ठीक है। तो इनके जो खास आदमी रहते हैं मलिक कपूर, उनका भी देहांत हो जाता है, जो कि लोयलिस्ट जो है मतलब राज दरबार के ही कुछ लोयल आदमी जो है वो उसको मार देते हैं, ठीक है। अब आगे हम देखते हैं मुबारक शाह, ठीक है। ये eldest son of Alauddin, Alauddin के बड़े बेटे थे ये। जब काफूर मर जाता है तो इन्हें फ्री कर दिया जाता है और रीजेंट जो इसके, रीजेंट का मतलब इसके बदले जो बैठे हुए थे शिहाबुद्दीन, उनके जगह उनको हटा दिया जाता है और फिर मुबारक शाह को किंग बना दिया जाता है। उस समय क्या होता था कि जब तक बच्चा बड़ा ना हो तब तक कोई उनके जगह पे रीजेंट रखा जाता था, जैसे शिहाबुद्दीन को रीजेंट रखा गया था, ठीक है। और जब बड़ा हो गया तो फिर शिहाबुद्दीन जो है अपना गद्दी त्याग करके मुबारक शाह को अपना गद्दी दे देते थे, ठीक है। और मुबारक हसन जो है इसका लवर था, ठीक है, उसको जो है ये जिसको खुसरो खान भी बोलते हैं, उसको जो है अपना राजगद्दी दे देते हैं बाद में। खुसरो खान ने क्या किया, मुबारक खान को मार दिया, मतलब ये मुबारक खान जो थे इनको ये मार देते हैं, ठीक है। खुसरो खान को फिर गाजी मलिक मार देते हैं, जिसको कि घियासुद्दीन तुगलक भी बोला जाता है, जो कि दीपालपुर का दीपालपुर के गवर्नर थे। ठीक है, अब नेक्स्ट स्लाइड में हम लोग देखेंगे दोब। दोब जो है किसको बोला जाता है? Tongue of land between two rivers, दो रिवर्स के बीच में टंग ऑफ लैंड। तो ये बस एक जानकारी है। ठीक है, तो वहाँ पर हम लोग का क्या हुआ, तो हम लोगों ने देखा था कि घियासुद्दीन तुगलक, जिनको कि गाजी मलिक बोला जाता है, उन्होंने खुसरो खान को जब जान से मार दिया था तो फिर तुगलक डायनेस्टी का शुरुआत हो जाता है, जो कि 1320 से 1414 तक रहता है। तो घियासुद्दीन तुगलक ने इस डायनेस्टी का फाउंडर थे। ठीक है, 1320 से 1325 तक ये शासनकाल करते हैं, जो कि एक्सीडेंट में मारे जाते हैं। चलिए इसके बाद आते हैं मोहम्मद बिन तुगलक, 1325 से तेरह सौ इक्यावन डिग्री, इक्यावन एडी तक ये शासनकाल करते हैं, 26 साल तक। ठीक है, ये जो है घियासुद्दीन के बेटे थे। ठीक है, जिनको कि जौना भी बोला जाता है और उलूग खान भी बोला जाता है। जौना इनका टाइटल था, उलूग खान भी बोला जाता है मोहम्मद बिन तुगलक को। ठीक है, पाँच M B B S, M B C S project इन्होंने किया था, मतलब पाँच प्रोजेक्ट को जो है ये लोग, ये मोहम्मद बिन तुगलक ने लाया था। कौन कौन से प्रोजेक्ट थे वो? तो पहला था डोप पे मतलब टैक्सेशन। डोप का मतलब मैंने बताया टंग ऑफ लैंड बिटवीन दो रिवर्स के बीच में जो लैंड रहता है उसको हम लोग दोब बोलते हैं। दोब में इन्होंने टैक्सेशन लाया था बिटवीन गंगा एंड जमुना, इसको अववाद भी बोलते हैं। घारी हाउस टैक्स लाया था। चराही पास्चर टैक्स, मतलब अगर जो आप अपने बकरी या भेड़ को चराते हैं तो उसका भी टैक्स देना होगा। दीवाने को ही डिपार्टमेंट ऑफ एग्रीकल्चर ये लाए थे। ठीक है, दूसरा क्या था? ट्रांसफ़र ऑफ कैपिटल। कैपिटल जो है दिल्ली से देवागिरी कर दिए थे, जो कि इनका एक मिस्टेक भी था, क्योंकि दिल्ली से आप सारे जगह पे नज़र रख सकते हैं, लेकिन देवागिरी से आप सारे कंट्री पे नज़र नहीं रख सकते हैं। ठीक है, तो इन्होंने पहला तो टैक्सेशन किया था डोब में, फिर से घारी जो कि हाउस टैक्स था, अधवाद लगाया था, सेस लगाया था। जैसे कि हम लोग देखते हैं इस बार जीएसटी ये पेट्रोल एंड डीजल पर जो है एग्रीकल्चर सेस लगाया गया है। फिर से चराही पास्चर टैक्स लगाया था। सेकंड इनका था पाँच M B B M B C S project में ट्रांसफ़र ऑफ कैपिटल दिल्ली से देवगिरी। तीसरा क्या था? Introduction of token currency. Bronze का कॉइन जो है ये same value as of silver coin जो है ये चलाए थे। ठीक है, तो ब्रोंज का कॉइन का चलाना ये भी इनका एक one of the greatest mistake था। फिर से इन्होंने खुरासन का एक्सपेडिशन का प्रपोज किया था। ठीक है, लेकिन बाद में इन्होंने रोक दिया था कि नहीं हमको वहाँ पर एक्सपेडिशन मतलब आक्रमण नहीं करना है। ठीक है, फिर कराची एक्सपेडिशन भी इन्होंने किया था, जो कि लॉन्च हुआ था कुमाइल हिल में, हिमालयाज में। Illegally counter Chinese incursion, Chinese incursion ना आए इस कारण इन्होंने किया था। ठीक है, ये जो है थट्टा में मर जाते हैं। आ, तागी के अगेंस्ट जो है ये कैंपेनिंग कर रहे होते हैं। ठीक है, जो कि तुर्की स्लेव रहता है। ठीक है, अब आगे हम लोग देखते हैं नेक्स्ट लेक्चर में।
ठीक है, तो 1335 में जो है मदुरई इंडिपेंडेंट हुआ था इन्हीं के शासनकाल में। 1336 में हुआ था फाउंडेशन ऑफ विजयनगर, और विजयनगर का फाउंडेशन किसने किया था ये क्वेश्चन पूछता है, हरिहर एंड बुक्का ने। ठीक है, तेरह सौ इकतालीस revolt of Sada artist and foundation of Bahmani, Bahmani साम्राज्य का यहाँ पर उद्गम होता है तेरह सौ इकतालीस से सैंतालीस के बीच में। ठीक है, अब नेक्स्ट रूलर हम लोग देखते हैं फिरोज शाह तुगलक। ये भी तुगलक डायनेस्टी के बहुत ही इंपॉर्टेंट और बहुत ही अच्छे रूलर थे। ये जो है कजिन थे मोहम्मद बिन तुगलक के। ये इन्होंने हेरिडिटी अपना आर्मी और नोबल्स के हाथ में दे दिया था। आर्मी को यहाँ पर कैश नहीं दिया जाता था, लेकिन लैंड रेवेन्यू जो भी दिया जाता था विलेज के द्वारा, जिसको कि वजेहा बोलते हैं, वो जो है आर्मी को पेड किया जाता था। ठीक है, और इन्होंने प्रोहिबिट कर दिया, मना कर दिया था कि मुस्लिम वुमेन जो है वर्शिप करने नहीं जाएगी, मीन्स हिंदू के पास, हिंदू सेंट के पास वर्शिप करने नहीं जाएगी। ठीक है, इन्होंने जिजिया करके एक कानून लगाया था जो कि सेपरेट टैक्स है। ठीक है, जिसमें कि ब्राह्मण को टैक्स नहीं देना था। ये जिजिया जो टैक्स है वो शरीयत में लिखा गया है, शरीयत एक धर्म ग्रंथ है मुस्लिम का, उसमें लिखा गया है जिजिया टैक्स। इसमें ब्राह्मण को इंक्लूड नहीं किया गया था कि ब्राह्मण टैक्स नहीं देंगे। इन्होंने चार डिफरेंट टाइप्स ऑफ टैक्सेस लगाए थे according to the Quran, Quran में जो लिखे हुए थे। पहला खराज, दूसरा जकात, जिजिया और खमास टैक्स। हक साब, हासिल शराब जिसको कि वाटर टैक्स कहा जाता है, वाटर टैक्स भी इन्होंने ही लगाया था। तो वाटर टैक्स को क्या बोलते हैं, हक शराब, हासिल शराब। इन्होंने किसने लगाया था, तो फिरोज शाह तुगलक ने। तो ये जिजिया जो टैक्स है और वाटर टैक्स है ये बहुत ज़्यादा इम्पोर्टेंट है फिरोज शाह तुगलक के शासनकाल में जो लगा था। ठीक है, दो जो पिलर था ग्रेट अशोका का, जो कि मौर्यन डायनेस्टी से बिलोंग करते हैं, उनको जो है दिल्ली लाया गया था। ठीक है, इन्हीं के शासनकाल में। फिर से दारुल शिफा जिसको कि हॉस्पिटल एट दिल्ली कहा जाता है, दीवाने खैरात, पुअर गर्ल्स का मैरिज, ये तो बहुत अच्छा काम है। पुअर गर्ल्स जो है उनके मैरिज के लिए ये कुछ पैसे देते थे जिसको कि बोला जाता है दीवाने खैरात। चलिए ठीक है, नेक्स्ट स्लाइड में हम लोग देखते हैं। फिर इनका एक क्या हुआ था कमजोरी कि ये जो भी स्टेट में जाते थे कंकर करते थे तो वहाँ के जो स्लेव रहते थे उसको अपने कोर्ट में रख, रख लेते थे, जिसके कारण कि एक दशमलव आठ लाख मतलब एक लाख अस्सी हज़ार स्लेव्स इनके ये में, इनके राजमहल में हो गए थे, जिसको कि पेमेंट देना, खाना देना, पीना दे, खाना पीना सब बहुत मुश्किल हो गया था, जो कि इनका ट्रेजरी पर बहुत बड़ा बर्डन हो गया। ठीक है, खाने जहान मकबाल जो कि प्राइम मिनिस्टर थे उनको बोला जाता था। ठीक है, ये तेरह सौ अठासी में मर जाते हैं। फिर तिमूर का इन्वेजन होता है, तो तिमूर का इन्वेजन कब होता है, तेरह सौ अंठानवे से तेरह सौ निन्यानवे के बीच में। ठीक है, ये जो है डिसेंडेंट थे चंगेन खान, चंगेज़ खान के।
चंगेज़ खान के डिसेंडेंट कौन थे? तिमूर। ठीक है, तो ये तेरह सौ अंठानवे में इन्वेट किए थे, आक्रमण किए थे इंडिया पर, जब मोहम्मद शाह तुगलक का शासनकाल था, जो कि लास्ट रूलर था तुगलक डायनेस्टी का। ठीक है, तो ये जो है चौदह सौ चौ चौदह सौ चार ईस्वी में मर जाते हैं। चाइना को, चाइना से खिलाफ जो है ये युद्ध करते हैं और उसको जीतने के क्रम में चौदह सौ चार में मर जाते हैं। तो ये अपना नॉमिनी जो है खिज्र खान को बना देते हैं कि यही रूल करेंगे पंजाब में। तो यहाँ पर तुगलक डायनेस्टी का अंत हो जाता है। फिर हम लोग देखते हैं कि खिज्र खान जो कि अपॉइंट हुए थे ये तिमूर के द्वारा, जिस जो कि बोले थे कि पंजाब में यही रूल करेगा, तो खिज्र खान जो है सायद डायनेस्टी को लाते हैं। तो सायद डायनेस्टी का फाउंडर कौन था? खिज्र खान। ये अपॉइंट किसके द्वारा किए गए थे? तो तेरह सौ अंठानवे में जो मोहम्मद शाह तुगलक को हराते हैं, तिमूर का इन्वेजन होता है उसी क्रम में। ठीक है, ये कैप्चर करते हैं दिल्ली को और फर्स्ट शायद रूलर थे जो कि रूल ओवर दिल्ली। हाँ, तो वो तो हम लोग पढ़ चुके हैं। फिर मुबारक शाह आते हैं जो कि नोबल्स के द्वारा मार दिए जाते हैं अपने ही कोर्ट में। फिर मोहम्मद शाह आते हैं जो कि नोबल्स जो है, अब सिंस नोबल्स ने मुबारक शाह को मार दिया है तो नोबल्स ही चुनेंगे कि कौन आगे राजा होगा, तो नोबल्स ने फिर मोहम्मद शाह को अपना राजा चुना। ठीक है, आलम शाह फिर आते हैं। ठीक है, ये लास्ट शाहिद रूलर थे जो कि बहलोल लोदी के फेवर में अपना मतलब राज राजपाट कर रहे थे। तो फिर जो है लोदी डायनेस्टी का उद्गम होता है, उदय होता है, और आगे हम देखेंगे लोदी डायनेस्टी के बारे में। ठीक है, अब हम देखेंगे लोदी डायनेस्टी। तो लोदी डायनेस्टी चौदह सौ इक्यावन से पंद्रह सौ छब्बीस ईस्वी तक चला, जिसके कि संस्थापक कौन थे? बहलोल लोदी थे। बहलोल लोदी अफगान सरदार थे, मतलब अफगानिस्तान के थे। ठीक है, इन्होंने पंजाब में रूल किया आफ्टर ते, तैमूर इन्वेजन, इन्होंने लोदी डायनेस्टी का फाउंडेशन किया, पढ़ चुके हैं हम लोग। फिर आए सिकंदर लोदी जो कि चौदह सौ नवासी से पंद्रह सौ सत्रह ईस्वी तक रहे। इन्होंने आगरा बनाया। आगरा शहर का निर्माण किसने करवाया? तो सिकंदर लोदी ने। और सिंस आगरा बनवाया तो इन्होंने कैपिटल भी जो है दिल्ली से आगरा शिफ्ट कर दिया। तो क्वेश्चन भी पूछता है दिल्ली से आगरा कैपिटल किसने शिफ्ट किया? तो सिकंदर लोदी ने। ये बहलोल लोदी के सन थे। ठीक है, इन्होंने बिहार और वेस्ट बंगाल को भी कैप्चर कर लिया। ठीक है, इन्होंने जो है ज्वालामुखी टेम्पल जो है नागरकोट में, उसको जो है सेक्रेड इमेज को गिरा दिया। मतलब जहाँ पर जो जो वहाँ पर फोटो थे ज्वालामुखी टेम्पल में भगवान लोग के, उनको इन्होंने गिरा दिया और बहुत सारे टेम्पल ऑफ मथुरा जो थे उसको सबको ध्वस्त करवा दिया, डिस्ट्रॉय करवा दिया। तो ये क्वेश्चन भी पूछेगा मथुरा के टेम्पल या फिर ज्वालामुखी टेम्पल है तो नागरकोट, इसको किसने गिरवाया? तो सिकंदर लोदी ने। और इन्होंने एक पद्धति स्टार्ट की भूमि मापन की, मतलब कल्टीवेटेड फील्ड आपके पास कितना है, अभी तो कट्ठा बीघा चलता है, लेकिन इन्होंने एक स्टार्ट किया था बत्तीस डिजीज का गाजे सिकंदरी, जिसको कि सिकंदर यार्ड के नाम से भी जानते हैं।
ठीक है, जिससे कि आपका कल्टीवेटेड लैंड कितना है वो सब माप सकते हैं। फिर आए Ibrahim Lodi, one of the most important Lodi empire ruler. इनके बारे में देखते हैं। ये जो है लास्ट किंग थे लोधी डायनेस्टी के, लास्ट सुल्तान ऑफ दिल्ली भी थे, क्योंकि इसके बाद फिर BABAR का आगमन हो जाता है जो कि मुगल एम्पायर स्टार्ट करते हैं। ये सिकंदर लोधी के बेटे थे और BABAR का आगमन किसके द्वारा होता है, तो गवर्नर ऑफ पंजाब, जो पंजाब के जो गवर्नमेंट थे दौलत खान लोधी, वो इनवाइट करते हैं BABAR के कि आप आओ यहाँ पर और यहाँ पर आक्रमण करो इब्राहिम लोधी के खिलाफ और पूरा दिल्ली जीत जाओ। तब फिर हम लोग देखते हैं कि पहला बैटल जब BABAR आते हैं तो बैटल ऑफ पानीपत होता है, जिसको कि फर्स्ट बैटल ऑफ पानीपत बोलते हैं। पानीपत में टोटल कितने बैटल हो, बैटल होते हैं, मतलब कितने युद्ध हुए थे, तीन बैटल हुए थे, जो कि आगे हम लोग पढ़ेंगे कौन-कौन से बैटल हुए थे। तो पहला बैटल जो है BABAR और इब्राहिम लोदी के बीच होता है 1526 ईस्वी में, और इसमें इब्राहिम लोदी जो है मारा जाता है और BABAR जो है जीत जाता है। उसके बाद हम लोग देखेंगे कि कैसे मुग़ल एम्पायर, अ, भारत में आया और इस्टेब्लिश किया। और इसमें एक इम्पोर्टेंट पॉइंट है विजयनगर किंगडम, जिसको कि हरिहर और बुक्का ने, मैंने पहले भी बताया, विजयनगर किंगडम से कभी-कभी क्वेश्चन पूछता है कि विजयनगर किंगडम का इस्टेब्लिशमेंट किसने किया, किसने संस्थापक है इसके, तो हरिहर एंड बुक्का। ठीक है गाइस, अब नेक्स्ट स्लाइड में हम लोग देखेंगे कि कैसे BABAR जो है इस्टेब्लिश करता है मुगल एम्पायर को और नेक्स्ट मुगल एम्पायर कौन होते हैं। इससे पहले कि हम लोग मुगल एम्पायर में जाए, हम लोग देखते हैं कुछ important kingdom Vijayanagar and other kingdoms के बारे में। संगम डायनेस्टी एक था जिसको कि हरिहर एंड बुक्का वन ने फाउंडर, फाउंड किया था। सेलुवा डायनेस्टी जिसको कि सेलुवा नरसिम्हा ने फाउंड किया था। अलविदा डायनेस्टी जिसको कि तिरुमाला राय ने, राय ने फाउंड किया था। बहमानी किंगडम अलाउद्दीन हसन बहमान शाह ने इसको फाउंड किया था। ये बहुत इंपॉर्टेंट है, बहमानी किंगडम का फाउंडर कौन है, अलाउद्दीन हसन बहमान शाह, याद रखिएगा। गोल गुम्बज किसने बनवाया था, मोहम्मद आदिल शाह। ठीक है, ये जो है विस्परिंग गैलरी, गैलरी के लिए फेमस है गोल गुम्बज। और गोलकुंडा फोर्ट को किसने बनवाया था, कुली कुतुब शाह। तो ये इंपॉर्टेंट पॉइंट याद रखिएगा। इसमें गोल गुम्बज किसने बनवाया था, मोहम्मद आदिल शाह। और बहमानी किंगडम का फाउंडर कौन था, अलाउद्दीन हसन बहमान शाह। ऑलरेडी मैंने बता चुका है कि विजयनगर का फाउंडर कौन था, हरिहर एंड बुक्का। ये बहुत इंपॉर्टेंट पॉइंट है ये तीनों। ओके, चलते हैं हम लोग नेक्स्ट स्लाइड में। तो नेक्स्ट स्लाइड में अब हम लोग देखेंगे मुगल एम्पायर के बारे में। तो मुगल एम्पायर का पीरियड कब से कब तक था, 1526 से 40, फिर 1555 से अठारह सौ सत्तावन। ये 40 से 55 का गैप इसलिए हो जाता है क्योंकि बीच में शेरशाह सूरी का भी एम्पायर आया था, जो कि हम लोग आगे पढ़ेंगे। ठीक है, तो हम लोग ऑलरेडी देख चुके हैं कि पहला बैटल ऑफ पानीपत होता है बिटवीन BABAR एंड इब्राहिम लोदी, जिसमें कि BABAR जो है जीत जाता है। BABAR कौन था, तो तैमूर का ही डिसेंडेंट था ये, फादर साइड से, और चंगेज़ खान का डिसेंडेंट था मदर साइड से। मतलब मदर जो थी चंगेज़ खान का साइड से थी, मतलब चंगेज़ खान का ये थी डिसेंडेंट थी, और फादर जो है डिसेंडेंट था तैमूर का, ठीक है, और उससे पैदा हुए थे बाबर। तो नेक्स्ट हम लोग देखते हैं कि 1526 में तो ऑलरेडी ये बैटल ऑफ पानीपत कर चुके थे। ये जैसे ही इंडिया में प्रवेश करते हैं वैसे ही इनको बहुत सारी लड़ाई लड़ने पड़ते हैं। देखिए यहाँ पर 1527 में ये जो है राणा संगा और इनके बीच लड़ाई होता है, जिसको कि बैटल ऑफ खानवा भी बोला जाता है। राणा संगा मेवाड़ के थे, तो बैटल ऑफ खानवा जो है 1527 में ये राणा संगा को मतलब हरा देते हैं। 1528 में फिर देखते हैं मेदिनी रानी के साथ लड़ाई होता है, जिसको कि बैटल ऑफ चंदेरी भी बोलते हैं। चनेरी की थी मेदिनी रानी, जो कि रानी थी वहाँ पर, उनसे ये लोग ये लड़ते हैं और उसको भी हरा देते हैं। पंद्रह सौ उनतीस में ये हराते हैं मोहम्मद लोदी को, जो कि अंकल थे इब्राहिम लोदी के, जिसको कि बैटल ऑफ घाघरा बोलते हैं। तो बैटल ऑफ घाघरा कब हुआ? पंद्रह सौ उनतीस में। तो देख रहे हैं 1526 में इन्होंने बहुत बड़ा बैटल जीता था, जो कि बैटल ऑफ पानीपत था। उसके बाद 1527 में जीता, 1528 में जीता, 1529 में बैटल ऑफ घाघरा जीता मोहम्मद लोदी के खिलाफ, ठीक है। और ये 1530 में ये मारे जाते हैं और इसका जो टॉम्ब है वो काबुल में है, ठीक है। तो इनको मतलब दफना दिया जाता है कहाँ पर? काबुल में इनका टॉम्ब है। चलिए, इन्होंने तुगलुमा को एडॉप्ट किया था, ठीक है। और ये पहले ऐसे रूलर थे जो कि गन पाउडर का यूज़ किए थे और आर्टिलरी इन इंडिया। पहले तो क्या है, वार जो है हाथियों से होती थी इंडिया में, लेकिन ये जब आए थे तो गन पाउडर और आर्टिलरी वगैरह लाए थे इंडिया में वार के लिए, जिसके कारण कि इनकी बहुत बड़ी जीत होती है इब्राहिम लोदी के खिलाफ। इन्होंने अपना ऑटोबायोग्राफी लिखा है तुज़ुक बाबरी, जो कि तुर्की भाषा में लिखी गई है। इसका इंग्लिश में अनुवाद किया मैडम बेलब्रिज में, बेब्रिज ने, और पर्शियन में अनुवाद किया बाबरनामा, जिसको कि बाबरनामा बोला जाता है। तुजुकी बाबरी को ही पर्शियन लैंग्वेज में बाबरनामा बोला जाता है, जिसको कि किसने लिखा? बहुत फेमस राइटर थे ये ऑथर, कौन थे? अब्दुल रहीम खाने खाना ने लिखा। तो बाबरनामा के लेखक कौन है, ये क्वेश्चन पूछता भी है, अब्दुल रहीम खाने खाना है। चलिए ठीक है, टू एंथ्रोपोलॉजी पोएम्स इन्होंने लिखा था दीवान, जो कि तुर्की में, मूलबाइया जो कि पर्सी में लिखा था। रिसाले उसाज और लेटर्स ऑफ बाबर भी इन्होंने ही लिखा था। चलिए अब नेक्स्ट स्लाइड में हम लोग देखते हैं। चलिए उसके बाद आया हुमायूं, ये बाबर के सन थे, ठीक है। हुमायूं ये कब से कब तक रूल।